टीम इंडिया और इंग्लैंड के बीच ये लिए जा रही चार टेस्ट मैचों की सीरीज का चौथा और अंतिम मैच एमदबाद के नरिंदर बोधी किरकेट के स्टेडियम में चार मार्च को खेला जाना है वहीं तीसरे टेस्ट को जीत कर जहाँ टीम मीडिया ने जादतर खिलाड़ी रिलैक्स मूड में नजर आ रहे हैं वहीं हार्दिक पांडिया अपने खेल पर जमतर मैनत कर रहे हैं मुई हार्दिक का एक वीडियो सोशल मीडिया पर काफी वार्यल हुआ, जिसमें वो हवा में लंबी छलांग लखाते हुए एक जबरदस टैच पकड़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। मुई हार्दिक पांडेंग लैंड के खिलाब खेली जा रहे हैं, चार टेस्ट मैचों के सीरिस के लिए भारते टीम का इसा हैं, लेकिन अब तक उनको प्लेंग लैंड में खेलने का मौका नहीं दा। ऑस्टेले के खिलाब खेली गई टेस्ट सीरिस में, आल राउंडर को उनकी पीट की सर्जरी के चलते हैं, टीम में शामिल नहीं किया जा था। हार्दिक पांडिया अपनी फिटनेस और खेल पर लगातार काम कर रहे हैं, जिसका वीडियो वो शोशल मीडिया पर आई दिनों शेयर करते रहते हैं। वह गौरतलाब है कि हार्दिक के पिता का हाली में निदन हो गया था। जिसके बाद बढ़ो था कि इस खिलाड़ी ने अपने पापा के लिए बेद बावक पोस्त भी लिखा था। हार्दिक अपने पिता काफी करीब थे। और टीटनेस सीरीज में पांडिया का बल्ला जमकर बोला था। और उन्होंने को चला जवाब पादियां भी खेली थी। वे बाराम आर से इंगलेंड के खिलाब सुरू हो रहे टीटनेस सीरीज में भी फैंस को हार्दिक की धमाकेदार पादियों के इंतजार होगा। वे अब देखना होगा क्या चौतर टेस्ट मेंच में हार्दिक पादियों को प्लेंग 11 में जगा मिलती है ने। खेर आपके क्या रहा है हमारे कमेंट बॉक्स पर मेंचिन करना ना बुलें LD Newsroom की रिपोर्ट